हलो फ्रेंज जोहार आप सभी को मीरा मैं शेलजर ट्रीट्स 26 में आप सभी का स्वागत करती हूँ जैसा थमनेल देख करके आपको पता चल ही चुगा होगा फ्रेंज आज हम लोग बनाने जा रहे हैं चाय वो भी बिलकुल साथ अलग-अलग तरीके से तो चलिए फटा-फट इसके शुरुआत करते हैं फ्रेंज यहां आप देख सकते हैं पतीले मैंने दोद ले लिया है और ये दोद को मैंने पहले भी उबाल करके रखाता है तो बब मैं इस में डाल रही हूं एक गिलास पानी एक सराझ को ढल सकते हैं अब IT मैं डालूँ गी इंच अधरग जिसे मैंने थोड़ा सा कूट लिया है और एक की दाल से इसमें और दाल大丈夫 कोट लिया था तो जो अद्रक और इलाइची का फ्लेवर है वो चाय में अची तरह से मिल जाए अब मैं इसमें डाल रही हूँ है एक चमच चाय पत्ती और फ्रेंच चाय तभी अची बनती है जब आप इसे धीरे से बनाए तो कम से कम आप इसे 10-12 मिनिट के लिए जरूर लो टू मीडियम फ्ल अच्छा सा चुका है तो अब हम इससे एक कप में डाल देंगे यहां पर मैंने कप ले लिया है तो आद्रक इलाइची वाई चाय बिल्कुल तयार है फ्रेंच अब हम एक और कप लेंगे अब इसी चाय को मैं इसमें डाल रहे हूं और चाय डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच मलाई तो यह हमारी त्यार हो गई है मलाई वाली चाय आप मलाई डाल करके इससे चम्मच से मिला लिजिए उसकी बाद फ्रेंच हम बनाएंगे अद्रक वाली चाय तो मैंने एक पतिला ले लिया है अब मै मैं यिसमें डालूंगी पानी मैंने 11 गिलास पानी डाल दिया है कि अब के मैं इसमें डालेंगे एक इंच अधरक जिसे मैंनेन फॉट लिया है जै प्रेंड अधरक को जो है आप पूरक की डाले तभी उसका फ्लेवर चाई में अची तरह से आएगा अब मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच चाई पत्ती तो चाई पत्ती और अध्रक को हम लोग उबाल लेंगे अब प्रेंस इसे करीब पांच मिट के लिए जरूर उबाले तब ही जो इसका फ्लेवर है वह अच्छी तरह से आएगा अब मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी आप अपने स्वात के नुसार इसमें चीनी डाल सकते हैं अगर आप चीनी खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप बिना चीनी के भी इस चाई को बना सकते हैं तो यह उबाल अच्छी तरह आ गया है अब हम डालेंगे इसमें दूद तो मैं यहाँ एक कप दूद कर स्तमाल कर रही हूँ और दूद डालने के बाद फ्रेंज आप इसे 10 से 12 मिनट के लिए आप इसे उबाल लेजिए लो टू मीडियम फ्लेम पे तो आप देख सकते हैं इस चाय में उबाल आ चुका है और चाय जो है हमारी बिल्कुल तयार है तो हम इसे एक कप में डाल लेंगे तो यह रेडी हो चुकी है फ्रेंज हमारी अद्रक वाली चाय फ्रेंज अब हम लोग बनाएंगे मसाला चाय तो मैंने यहाँ पर एक पतिला ले लिया है अब मैं इसमें डाल रही हूं धाई कप पानी और फ्रेम को हम लोग ओन कर लेते हैं अब हम इसमें डालेंगे एक इंच अद्रक तो मैंने यहाँ पर एक इंच अद्रक को कूट लिया है अब इसमें जाएगा एक तेज पत्ता और आधा चमच चाय पति अब ध्यान रहेंए चाय पति आपको बहुत जादा नहीं डालनी है अब मैं इसमें डाल रही हूं दो लॉंग अब सब चीज को मिला लेते हैं और इसे उबालाने देते हैं और करीब आप लो टो मीडियम फ्लेम पर इसे 10 मिंट के लिए उबाल लेजिए तब ही आपकी चाय जो है वह अच्छी बनेगी तो 10 मिंट हो चुके हैं अब मैंने इसमें डाल दिया था थोड़ा सा नमक और चीनी भी अगर आप नमक और चीनी पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे अवाइड कर सकते हैं आप बिना चीनी और नमक के इस चाय को बनाएए तो फ्रेंस अब हम बना रहे हैं इरानी चाय तो मैंने यहां पर पतीले में दो गलास पानी डाल लिया है और मैंने इसमें डाल दिया है दो चम्मत चीनी उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मत चाय पती और फ्रेंस इस चाय को मैंने कम से कम 15 से 20 मिंट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर उबाल लिया है इर और हम एक पतीले में दूध को भी गरम कर लेंगे, अब मैं इसमें पहले डाल रही हूँ लाल चाय, जो हमने पहले बनाई थी, उसके बाद उबला हुआ दूध हम इसमें डालेंगे, और उपस में डाल रही हूँ थोड़ी सी मलाई, अगर आपको मलाई पसंद नहीं है, तो अब सारी चीज़ों को मिला लेंगे तो ये फ्रेंस रडी है हमार इरानी चाय अब हम बनाएंगे मसाला चाय तो यहां पर मैंने एक पती लेम पानी गरम कर लिया है और मैंने डाल दिया एक चममच चाय पती उसके बाद में डाल रही हूं आधा चममच काली मिर्च का पाउड और चीनी तो चीनी आप अपने स्वात के नुसार डाल दिजिए और इसे कम से कम हम 10 मिट के लिए उबाल लेंगे तो 10 मिट हो चुके हैं अब मैं इसमें डाल रही हूँ दूद तो मैंने एक कप दूद इसमें डाल लिया है अब मैं इसे 5 मिट के लिए और उबालेंगे जैसे मैंने पहले बताया आप low to medium flame पे ही उबाले और एक इंच अद्रक मैंने इसमें डाल दिया है अब मैं डाल रही हूँ एक हरी इलाइची जिसे मैंने कूट लिया है तो फ्रेंस ये चाई 10-15 मिट पर त्यार हो जाती है आप इसे low to medium flame पे ही उबाले हमारी दूद वाली मसाला चाई बिल्कुल रेडी है फ्रेंस आप इसे जरूरी नजॉय करें अब हम बनाएंगे लाल चा चाई पत्ती जो सबसे सिंपल चाह है फ्रेंस और चीनी आप अपने स्वात कहनों सारे इस में डाल लेजिए तो इसे हम ज्यादा नहीं उपालेंगे फ्रेंस कम से कम हम इसे 7-8 मिनिट के लिए उबाल लेंगे तो चीनी मैंने बाद में डाल लिया है अगर आप चीनी खाना पसंद नहीं करते तो आप इसे सिर्फ अध्रक और चाय पत्ती के साथ बनाएं या अगर आपको अध्रक भी नहीं खानी है तो फ्रेंस आप इसे पानी और सिर्फ चाय पत्ती को थोड़ा सा उबाल लीजिए तो यह लाल चाहे बिल्कुल रेडी है फ्रेंस एक कप में मैं इसे डाल देती हूं फ्रेंस आप चाहें तो इसमें नीबू निचोड करके भी डाल सकते हैं इसी तरह से आप इक नीबू को निचोड करके इसमें डाल लीजिए जैसा मैं कर रहे हूं तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी फ्रेंस आप मुझे कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं और जितनी भी मैंने चाहें बनाई है आप उसे फ्रेंस और फैमिली के साथ जरूर शेयर करें और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और मेरे चानल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थांक यू